नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूं प्रीति। आज हम चर्चा करेंगे देश, दुनिया और बिहार से जुड़ी तमाम अहम खबरों की जो आज के अखबार में प्रकाशित हुई है।
गर्मी बढ़ते ही तीस फीसदी ट्रांसफार्मर फेल, अब बिजली काट कर किया जा रहा है मेंटेनेंस। पेसो क्षेत्र के प्रत्येक डिवीजन को मेंटेनेंस के लिए सालाना 12 लाख रुपए मिलते हैं, यानी पेसो के सभी 13 डिवीजन के रहने वाले छह लाख इक्कीस हजार उपभोक्ताओं को 24 घंटे क्वालिटी बिजली देने के लिए सालाना एक करोड़ छप्पन लाख खर्च हो रहे हैं। इसके बावजूद गर्मी शुरू होते ही तीस फीसदी डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर फेल हो गया। इससे शहर के विभिन्न इलाकों में अघोषित बिजली कट का दौर शुरू हो गया है। गर्मी का कर्फ्यू, पटना में छह साल का रिकॉर्ड टूटा, पारा 43 डिग्री के पार हुआ। कृषि विभाग में दो हज़ार छह सौ सड़सठ पदों पर होगी भर्ती, आवेदन हुए शुरू। पाँच से बारह साल तक के बच्चों को लगेगी कोर्बेवैक्स व कोवैक्सीन। वीसी बोले, पटना विश्वविद्यालय में फिर शुरू हो इंटर की पढ़ाई। पटना विश्वविद्यालय में इंटर की पढ़ाई फिर से शुरू हो सकती है। मंगलवार को सिंडिकेट की बैठक में यह मामला उठा। खुद कुलपति प्रोफेसर गिरीश कुमार चौधरी ने सिंडिकेट सदस्यों से अनौपचारिक चर्चा में पटना विश्वविद्यालय द्वारा दोबारा इंटर की परीक्षा शुरू करने पर विचार विमर्श किया। इस दौरान सिंडिकेट सदस्यों की राय रही कि इसमें आने वाली बाधाओं को दूर कर शीघ्र पहल होनी चाहिए। हालांकि बैठक में कोई आधिकारिक प्रस्ताव नहीं लाया गया। महिलाओं की सुरक्षा के लिए अब बसों में इमरजेंसी बटन खतरे का आभास होते ही दबाने पर बजेगा कंट्रोल रूम में अलार्म, तुरंत पहुंचेगी पुलिस। कंट्रोल रूम से लाइव मॉनिटरिंग के लिए बसों में ट्रैकिंग डिवाइस भी लगेगा। फिलहाल पटना में पायलट प्रोजेक्ट के तहत नई व्यवस्था लागू की गई है। एक अगस्त से सभी प्राइवेट बसों में लगभग होगा वीएलटीडी। ट्रैकिंग डिवाइस से ओवर स्पीडिंग रोकने में भी मिलेगी मदद। स्कूलों का निरीक्षण करेंगे अधिकारी, क्लास में बैठ पढ़ाई की व्यवस्था जांच। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि अधिकतर स्कूलों का निरीक्षण करें, क्लासरूम में बैठकर देखिए कि शिक्षक क्या बच्चों को कैसे पढ़ा रहे हैं, पढ़ाने में कोई कमी है तो बताएं, बेहतर सुधार के लिए तत्काल सलाह भी दे या जांच जरूरी है कि शिक्षक जो पढ़ा रहे हैं उससे बच्चे कितने संतुष्ट हैं। तेज प्रताप एक से जनता दरबार लगाएंगे, जनशक्ति यात्रा करेंगे। राजद कार्यकर्ता की पिटाई के आरोपों से घिरे हुए तेज प्रताप यादव पहली बार मई में मजदूर दिवस से अपने सरकारी आवास पर जनता दरबार लगाएंगे। वो जनशक्ति यात्रा भी करेंगे। पिता लालू यादव के समक्ष इस्तीफा का ऐलान कर चुके तेज प्रताप यादव ने अब अपने संगठन छात्र जनशक्ति परिषद को आगे कर राजद नेतृत्व पर दबाव की रणनीति बनाई है। रोहित और कोहली दोनों ही गेंदबाजों के सामने बेबस नजर आ रहे हैं। पांच बार उमेश का शिकार बने कोहली, उसके खिलाफ सिर्फ 143 रन बना सके। चेन्नई के खिलाफ जीरो पर आउट, सबसे ज्यादा 14 बार डक होने का रिकॉर्ड। मुंबई को पांच बार चैंपियन बना चुके रोहित को आठ में से सात पेसर्स ने आउट किया, शॉर्ट बॉल के सामने फेल हुए।
तो आज के अखबार में प्रकाशित हुई खबरों में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।